क्या आपको पता है कि कोई बॉडी सिंक कैसी होती है, फ्लोट कैसी होती है? कभी कभी सोचे आप लोग? आप देखते हैं कि अगर स्टोन को मैं किसी वाटर में, किसी लिक्विड में डाल देता हूँ, वो क्या होता है, सिंक हो जाता है। लेकिन मैं वो उसी वुडन की बात करूँ, लकड़ी की बात करूँगा तो वो फ्लोट होना स्टार्ट होता है। क्यों होता है? तो इसके लिए आपको फ्लूइड MECHANICS पढ़ना होगा बेटा। और फ्लूइड MECHANICS मैं लेके आ रहा हूँ बेटा, कल 10 तारीख है, साफ साढ़े पाँच बजे आप लोग मेरे साथ बन सकते हैं यूट्यूब में, और साढ़े पाँच से साढ़े सात आपके पास क्लास होने वाली है। और सारे फ्लूइड MECHANICS के सारे सब्जेक्ट, सारे चैप्टर में यहाँ पर डील करने वाला हूँ बहुत ही अच्छे से। और एसएससी जेई में आप यहाँ से पक्का 25 क्वेश्चन जो आते हैं, 20 टू 25 क्वेश्चन, वो आपके पक्का हो जाएंगे। तो मेरे साथ बने रहना, कल मैं मिलता हूँ साढ़े पाँच बजे। ओके बेटा, थैंक यू सो मच।